दोस्तो स्वागत है आप सबका फिर से एक न्य वेकेंसी के साथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिप्लोमा और बी बीटेक वालेों के लिए वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोश्टों पर वेकेंसी है आपकी डारेक्ट भरती रहेगी कोई भी एक्जाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एक्जाम ने संफीस लगेगी बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोर्म में आपको जॉप सब डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वाटसब ग्रुप को भी जोईन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यह नोल्टस आपका एक प्राइवेट कंपनी की तरफ से निकाला गया है यहाँ पर आपकी अलग-अलग ब्रांचों के लिए वेकेंसी रहने वाली है जहाँ पर बी-बी-टेक और डिप्लोमा वाले लिजबल रहेंगे इन सभी पोस्टों में अपलाई करने के लिए आपके पास एक्स्पिरियंस होना चाहिए पहली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सिविल एंड साइट एक्जूकिशन के लिए यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वेकेंसी रहने वाली है पहली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहेगी सीनियर इस्ट्रक्ट्ट्रल इंजीनियर के लिए अगर आपने वी बीटे किया फिर डिपलोमा किया है सिविल इंजीनिरिंग में आपके पास फाइफ येर कवर के एक्सपिरियंस से आप यहाँ पर अपलाई कर पाएंगे अगर आपने वी बीटे किया फिर डिपलोमा किया है सिविल इंजीनिरिंग में आपके पास फाइफ येर कवर के एक्सपिरियंस से आप यहाँ पर रिलिजबल रहेंगे लास्ट वेकेंसि यहाँ पर आपकी रहने वाली है आर्केट के लिए अगर आप 3D Max पर रेंडरिंग कर रहेते हैं आपके पास मिनिमम फाइफ येर कवर के एक्सपिरियंस से आप यहाँ पर अपलाई कर पाएंगे next vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है M.A.P. engineers के लिए qualification में आपको बताया है अगर आपने B.E.B.T. के आफिल डिप्लोमा किया है civil या फिर electrical engineering में आपके पास 4 साल का work experience है आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे पोश्ट के यहाँ पर आपकी plumbing supervisor और electrical supervisors के लिए रहने वाली है next vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है quality engineers के लिए अगर आपने B.E.B.T. के आफिल डिप्लोमा किया है civil engineering में आपके पास 4 साल का work experience है आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे last vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है steel foreman, suttering foreman, civil structural supervisor और finishing supervisor के लिए अगर आपने डिप्लोमा या फिर I.T.I. किया है relevant rate में आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे तो जिन भी दोस्तों ने हमारे B.E.B.T. के आफिल डिप्लोमा किया है relevant branch में और minimum आपके पास इतना experience है आप इन पोश्टों के लिए interested होते हैं, eligible होते हैं तो इसके लिए आपको करना क्या है आपको अपना अपलेटे CV लेना है और share कर देना है इनकी official email पर subject line में यहाँ पर आपको लिख देना है कि आप यहाँ पर किस post के लिए apply कर रहे हैं CV में आप लोग जैसी भी जानकारी provide करेंगे उसके हिसाब से short list करके यहाँ पर आपको interview के लिए बुलाए जाएगा interested or eligible candidate यहाँ पर apply कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं next video में